हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे शहर ले चलूंगी जहां लोगों ने जाने के लिए ज़रूर कभी ना कभी सोचा होगा। वो शहर का नाम gaya है। gaya एक शहर, नगर निगम और भारतीय राज्य बिहार के gaya जिले और मगध डिवीजन का प्रशासनिक मुख्यालय है। gaya पटना से 116 किलोमीटर 72 मील दक्षिण में है और 470 839 की आबादी के साथ राज्य का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। ये शहर तीन तरफ से छोटी चट्टानी पहाड़ियों मंगला गौरी, श्रृंग स्थान, रामशिला और ब्रह्मयोनि से घिरा हुआ है। इसके पूर्वी हिस्से में फल्गु नदी है। यह ऐतिहासिक महत्व का शहर है और इनमें से एक है भारत में प्रमुख पर्यटक आकर्षण। gaya को जैन, हिंदू और बौद्ध धर्मों में पवित्र माना गया है। gaya जिले का उल्लेख महान महाकाव्यों रामायण और महाभारत में किया गया है। ये वह स्थान है जहां राम, सीता और लक्ष्मण के साथ अपने पिता दशरथ के लिए पिंडदान करने आए थे और यह पिंडदान अनुष्ठान के लिए एक प्रमुख हिंदू तीर्थ स्थल बना हुआ है। bodhgaya, जहां बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, बौद्ध धर्म के चार पवित्र स्थलों में से एक है। शहरी नियोजन, आर्थिक विकास और विरासत संरक्षण परियोजनाओं के लिए भारत सरकार की चार वर्षीय heritage city development and augmentation योजना हृदय योजना से लाभ पाने के लिए gaya को बारह विरासत शहरों में से एक के रूप में चुना गया था। bodhgaya में महाबोधि मंदिर परिसर यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व धरोहर स्थल है। gaya जिले में चार उप विभाग हैं जिनमें gaya सदर, शेरघाटी, टेकई, नीमचक, बथानी शामिल हैं। gaya bihar की अर्थव्यवस्था में पटना के बाद दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। कृषि जिले की प्रमुख आर्थिक गतिविधि है। उगाई जाने वाली मुख्य फसलें चावल, गेहूं, आलू और दाल हैं। पाले गए पशुधन में गाय, भैंस, बकरी और सुअर शामिल हैं। gaya में बड़ी संख्या में घरेलू उद्योग हैं जिनमें अगरबत्ती, अतागरबत्ती, स्थानीय मिठाइयाँ, तिलकुट, तिल के बीज से बनी और लाई खसखस से बनी, पत्थर का काम, हाथ से बुनाई, पावर लूम बुनाई, कपड़ा और परिधान का उत्पादन होता है। छोटे पैमाने पर निर्मित सामान और प्लास्टिक उत्पाद। लघु उद्योगों में कृषि सेवाएं, धातुकर्म, मशीनरी और उपकरण उत्पादन और मरम्मत सेवाएं भी शामिल हैं। शहर की मुख्य सब्जी मंडी केदारनाथ मार्केट है। व्यावसायिक गतिविधियां इसकी मुख्य सड़कों पर स्थित हैं। शहर में बड़ी संख्या में अनौपचारिक दुकानें भी हैं। चूंकि gaya धार्मिक पर्यटन का एक महत्वपूर्ण केंद्र है, इसलिए आवास व्यापक रूप से उपलब्ध है। bodhgaya का सबसे बड़ा होटल महाबोधि होटल, रिजॉर्ट और कन्वेंशन सेंटर है। संबोधि रिट्रीट, बिहार का एक रिजॉर्ट भी शहर में है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें। Thanks.